नमस्कार भाइयों बहनों एवं प्रिय सभी लोगों का स्वागत करता हूं मैं इस video में। पूरे विश्व भर से, पूरे ब्रह्मांड में, पूरे दुनिया में किसी भी जगह से देख रहे और सुन रहे इस video में आए सभी भाइयों का और बहनों का एवं अपने प्यारे सभी लोगों का मैं इस video में स्वागत कर रहा हूं। दोस्तों, आप सभी को बता दूं, india देश वालों के लिए, india कंट्री वाले लोगों के लिए इस video से ज़्यादा खास कुछ हो नहीं सकता। जितने भी india देश के लोग इस video में आए हैं, भारत देश जिसके अंदर जितने भी राज्य और जितने भी यूनियन टेरिटोरीज हैं, वहाँ से जितने भी लोग मुझे सुन रहे हैं, उन सभी के लिए यह video काफ़ी ज़्यादा खास होगा। आप लोग हरियाणा से हो, असम से हो, मेघालय से, मणिपुर से, केरला, कर्नाटका, असम, वेस्ट बंगाल, त्रिपुरा, तेलंगाना या किसी भी स्टेट यूनियन टेरिटोरी से हो पूरे india देश में, तो आप लोगों के लिए इस video से खास कुछ हो नहीं सकता, क्योंकि india देश, india कंट्री के स्टेट तेलंगाना में, तेलंगाना स्टेट पीएससी यानी पब्लिक सर्विस कमीशन द्वारा हर साल जो recruitment होता है आप लोगों का group1 का, ठीक है, जिसमें आपके dsp जैसे पोस्ट हैं, dc पोस्ट है, dsp है, audit के कुछ पोस्ट हैं, कमिश्नर्स के कुछ पोस्ट हैं, असिस्टेंट्स के कुछ पोस्ट हैं, जो भी group1 में आते हैं स्टेट लेवल में, जो कि स्टेट गवर्नमेंट द्वारा recruitment होती है। तो मैं आपको बता दूं, उसके लिए notification भाई आप सभी लोगों का आ चुका है, ठीक है, 2024 वालों का, बिल्कुल 24 वालों का notification आ गया है, आपके सामने है, अभी स्क्रीन पर आपको दिखाया जाएगा। और इसके फॉर्म चालू हो गए हैं। अब कब तक फॉर्म भरे जाएंगे, फॉर्म apply करने का लिंक कहाँ पर है, कैसे लोग जाकर apply कर सकते हैं, सारी जानकारी इस video में मिलेगी। तो जितने भी लोग india देश से मुझे सुन रहे हो, आप सभी लोग इस पे एलिजिबल हो। आप किसी भी जगह से हो पूरे india में, आप इस पे एलिजिबल हो। तो पोस्टें काफ़ी अच्छी हैं, सारी चीज़ें क्लियर करूंगा। allindia इसमें एलिजिबल, एलिजिबल होगा कैंडिडेट, लेकिन अगर वो तेलंगाना स्टेट के बाहर का है तो वो यहाँ पर जनरल के तौर पर फॉर्म भरेगा, इस बात का ध्यान रखना है। बाकी आप लोग भर सकते हो, ठीक है। चलिए, हाँ, एक चीज़ और आपको बताना चाहता हूँ, ये जो लिंक है ना, इसका notification लिंक जो है आपका और Website का लिंक और इस vacancy से जुड़े जो लिंक आए हैं वो सभी video के सही नीचे आपको मिल जाएंगे। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ, स्टेट तेलंगाना है, ये india देश का एक राज्य है। जैसे कि आप जानते हो हरियाणा है, उत्तर प्रदेश है, इस तरीके से तेलंगाना एक राज्य है जो कि india कंट्री में है, ठीक है। और इस स्टेट में पीएससी यानी कि जो पब्लिक को दिए जाते हैं सर्विस, उसके अंदर जो स्टेट गवर्नमेंट की जो पोस्टें आती हैं उसके अंदर जो group1 में जो भी सर्विस आ रहे हैं उसकी recruitment आई है, जो कि आप लोगों के लिए इस video में डिस्कस होगी। सबसे पहले आप देखिए, ये तेलंगाना स्टेट का पीएससी Website है, यहीं पर notification आते हैं, तो आप यहाँ से देख सकते हो group1 वालों का, ठीक है। हाँ, अभी इसमें देखिए दोस्तों, अभी इसमें ना तेलंगाना में और भी रिक्रूटमेंट्स आने हैं, क्योंकि आप लोगों का जो कांस्टेबल और एसआई recruitment भी तेलंगाना स्टेट में जल्द ही आ जाएगा। तो मैं आपको यही कहूँगा, अगर आप लोग तेलंगाना स्टेट में जाकर एसआई यानी सब इंस्पेक्टर यानी डबल स्टार और इसके अलावा एएसआई जैसा पोस्ट, या फिर मान लो कि आप लोगों को इंस्पेक्टर या फिर आपको कोई पुलिस में कांस्टेबल पे जाना है, तो उसका notification जल्द ही आने वाला है। पुलिस वालों का भी आने वाला है। तो पुलिस वाले जो भी पुलिस में जाना चाह रहे हैं स्टेट गवर्नमेंट की, उनको यही कहना चाहूँगा कि आपका notification जल्दी आ जाएगा तेलंगाना वालों का। अभी दो चार स्टेट का जो है यहाँ पर पुलिस वाला आना है। इस बार ऐसा बताया गया था कि फरवरी मंथ में बहुत से notification आएंगे, हालांकि फरवरी में अभी देखने को ऐसा मिला नहीं है, ठीक है। मैं आपको यही कहूँगा भाई, जब भी आता है मैं आपको बता दूंगा, प्रिपरेशन भी आपको मैं दे दूंगा। अभी क्या है ना दोस्तों, notification कुछ आ रहे हैं कुछ नहीं आ रहे हैं, तो इस तरीके से हो रहा है। आपने जैसा कि अभी देखा india देश के यूपी स्टेट में, india देश का जो उत्तर प्रदेश राज्य है वहाँ पर कांस्टेबल में किस तरीके से बवाल चल रहा है, जबकि वहाँ पर वैकेंसियों की संख्या काफ़ी ज़्यादा आई थी, ठीक है। हाँ, जो लोग india देश से सुन रहे हैं, मैं आपको बता दूं, india देश के यूपी स्टेट में ना अभी एक recruitment चल रहा था कांस्टेबल का, 24 वालों का। कांस्टेबल मतलब कि जो पुलिस में होते हैं और जिनके पास, जिनकी यूनिफॉर्म पे कोई स्टार तो होता नहीं है, लेकिन वो कांस्टेबल पोस्ट एक अच्छा पोस्ट होता है। मतलब कि अगर आप ये कहो सबसे लोअर पोस्ट कांस्टेबल होता है पुलिस में, ठीक है, सबसे कम वाला, मतलब उसके नीचे कुछ नहीं होता। कांस्टेबल से ही शुरू होती है पुलिस विभाग, ठीक है, स्टेट में, ठीक है, allindia में। तो मैं आपको बता रहा हूँ, तो यूपी स्टेट में हो रहा था ये 60,000 वैकेंसी थी वहाँ पर। लेकिन हुआ क्या दोस्तों, अभी पेपर लीक का बता, बताया जा रहा है, और पेपर लीक की कंफर्मेशन बहुत जगह से अब मिल चुकी है उस पेपर में। तो कहीं ना कहीं अब ये बात है कि आपका यूपी पुलिस कांस्टेबल एग्ज़ाम दोबारा होगा, तो अगर दोबारा होगा तो आपको प्रिपरेशन दी जाएगी। अभी कुछ, अभी क्या है ना दोस्तों, अभी आपका पेपर लीक के बारे में अभी अभी चल ही रहा है, तो जैसे ही आपका आएगा उसके बारे में बताऊंगा। तो आप देख लीजिए कि भाई बड़ा recruitment हो रहा था, तो वहाँ जो है एग्ज़ाम ही लीक कर दिया लोगों ने, समझ रहे हो। और आज के समय पे एग्ज़ाम लीक करना कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। अगर आप 2024 की बात करो तो मैं नहीं मानता कि भाई कॉन्स्टे-, कांस्टेबल क्या बड़े-बड़े एग्ज़ाम लीक करना भी कोई ज़्यादा बड़ी बात बन नहीं जाती है आज के इंटरनेट world में, ये आप लोग भी जानते हो। मैं इस video में आप लोगों को ये बता रहा हूँ कि जो india देश के तेलंगाना स्टेट में पीएससी recruitment होगा आप लोगों का group1 के सर्विस में, वो notification आ गया है, जिसके अंदर वैकेंसियों की जो संख्या है, टोटल जो वैकेंसियाँ होंगी वो 563 होंगी।
563। अभी लोग कहेंगे भाई हम तो तेलंगाना स्टेट के हैं ही नहीं, हम तो किसी दूसरे राज्य के हैं, दूसरे यूटी के हैं, तो हम फॉर्म भर सकते हैं क्या? तो भाई आप लोग फॉर्म भर सकते हो, ठीक है। हाँ, मैंने बोला ना कि allindia मतलब पूरे india का सिटीज़न हो, वो किसी भी जगह से हो फॉर्म भर देगा। अभी कोई कहेगा भाई सिटीज़न कैसे पता लगता है हम हैं या नहीं, तो भाई आप अगर बाय बर्थ सिटी, बाय बर्थ अगर आपका india में नहीं हुआ है तब भी आप लोग सिटीज़नशिप ले सकते हो। ज़रूरी नहीं है कि भाई बर्थ होनी ज़रूरी है। किसी कंट्री की सिटीज़नशिप लेने के लिए ज़रूरी थोड़ी है कि भाई हम वहीं पे जो है हमारा बर्थ हुआ हो। ये चीज़ें आपकी होती हैं। मैं आपको एक बार बर्थ सर्टिफिकेट तो अलग चीज़ हो जाएगी, लेकिन मैं आपको ये चीज़ कह रहा था कि जो सिटीज़नशिप का सर्टिफिकेट है उसके लिए मैं आपको अलग से दूंगा प्रोसेस पूरा, जिसमें मैं आपको बता दूंगा कि भाई सिटीज़नशिप india देश की ली कैसे जाती है, वो मैं आप लोगों को बता दूंगा अलग से, ठीक है। सिंपल ही है, ऑनलाइन बस कुछ डॉक्यूमेंट लगाते हैं और apply कर देते हैं, मिल जाती है। तो इतना आसान है, कोई ज़्यादा हार्ड है नहीं किसी भी देश की सिटीज़नशिप लेना। पूरे world में आप किसी भी देश की सिटीज़नशिप बड़ी आसानी से ले सकते हो, बहुत आसान सा प्रोसेस है, ठीक है। हाँ, लेकिन सिटीज़नशिप के बाद कैंडिडेट वो पूरे स्टेट पूरे कंट्री में जो वैकेंसियाँ आएंगी ना, जिसमें allindia लोग एलिजिबल होंगे, तो वहाँ पर वो एलिजिबल हो जाएगा, उसको वैकेंसियाँ वो मिल सकती हैं, ये एक कंडीशन होती है, ठीक है। तो आप देखोगे click here for all notification पे आपको क्लिक करना होगा सबसे पहले। क्यों क्लियर क्लिक करना होगा? क्योंकि आपको ये देखना है खुद से आके कि notification कहाँ आया है, हम कैसे देखेंगे। देखिए मैंने यहाँ पर क्लिक कर दिया है, तो हम यहाँ पर आ चुके हैं। मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, यहीं पर आपका notification देखने को मिल जाएगा। देखिए मैं आपको बताना चाहता हूँ, आपका इसके अंदर जो भी एग्ज़ाम होगा ना, उसके आप लोग मॉक टेस्ट दे सकते हो। कितनी अच्छी बात है दोस्तों, तेलंगाना स्टेट के पीएससी में आपको Website पर ही कैंडिडेट फ्री में मॉक टेस्ट दे सकता है। मॉक टेस्ट मतलब कि एग्ज़ाम, उसका एक्चुअल जो एग्ज़ाम होगा ना, उसकी प्रैक्टिस वो पहले यहाँ से यहाँ पे से कर सकता है, एक नकली सा पेपर देकर, जिसमें सेम वही सारा पैटर्न होगा, वही मार्किंग स्कीम, वही सब होगा, जिससे कि उसको आइडिया लग जाएगा कि भाई एग्ज़ाम कैसा आएगा, ठीक है। ये सारी चीज़ें, और ये जनरल इंस्ट्रक्शन है उससे उसके लिए, और फॉर्म कैसे भरना है उससे जुड़ी हुई बातें बताई गई हैं यहाँ पे। और आप अगर देखोगे ना तो यहीं पर आपका Syllabus भी मिल जाता है, मतलब कि जो भी recruitment टीएनपीएससी करेगा, मतलब T A, T A P S C, T S T S P S C, मतलब कि यहाँ पर तेलंगाना स्टेट पीएससी जैसे भी recruitment करता है, जिन भी पोस्टों पर करता है स्टेट तेलंगाना में, तो वो आपके लिए अलग से Syllabus निकालता है और स्कीम्स निकालता है कि भाई कैसे हम पैटर्न फॉलो करेंगे, वो आप यहाँ से देख सकते हो, ठीक है। और एक चीज़ और कहूँगा आप दोस्तों, ये देखिए Syllabus आ गया, group1 वालों का Syllabus आप यहाँ से देख लोगे, 2 3 4। अभी बहुत से notification आने बाकी हैं इस साल के, तो मैं सभी डिस्कस करूँगा, जल्दी आ जाएंगे, तो आप लोग जुड़े रहें, आपको पता लग जाए कि notification आ रहा है। तेलंगाना स्टेट में vacancy, अगर आप group1 में जाते हो, मेरे हिसाब से अच्छी जॉब है, अच्छी vacancy है, आप india देश में तेलंगाना स्टेट में जा सकते हो। लेकिन अगर आपके ही स्टेट में vacancy वही पोस्ट पर आ रही है, तो मुझे नहीं लगता कि आप दूसरे स्टेट में इंटरचेंज करो या उधर जाओ, ठीक है। सेम स्टेट में ही अपना रहकर भी उस वैकेंसी को निकाल के ले सकते हो, ठीक है। बाकी लोग अपने शहरों शहरों में जाते हैं, बड़े बड़े एरियाओं में जाना चाह रहे हैं तो वो तेलंगाना स्टेट की साइड वो जा सकते हैं इस वैकेंसी पर। मैं आपको बता दूं, यहाँ पर बताया इन्होंने, देखिए यहाँ पर इन्होंने एक पॉइंट दिया है Syllabus का, इसके नीचे इन्होंने दिया है notification. यहाँ पर जो भी notification आएगा आप देख सकते हो, रिजल्ट्स आएंगे इस, इस जो भी recruitment होगी वो आप देख सकते हो। ओल्ड क्वेश्चन पेपर, ये सब चीज़ें कोई बताएगा नहीं। मैं आपको बता दूं, यहाँ पर क्या है दोस्तों, सभी लोग अपना मटेरियल देने में लगे रहते हैं, सिंपल सी बात है। लेकिन आप यहाँ से देखोगे तो जब recruitment बॉडी, मैं आपको सिर्फ एक बात क्लियर कर दूं, allindia के most of the recruitment bodies इतना ही बताते हैं कि हम अपनी जो recruitment करते हैं ना, हम recruitment करने वाले हैं और आप recruitment लेने वाले हो। तो तीसरी चीज़ यहाँ पर आती नहीं है। मतलब आप ये समझो कि जो डायरेक्ट recruitment यहाँ हो रहा है, इसमें ओल्ड क्वेश्चन पेपर आप यहाँ से देख सकते हो, मतलब जो भी 22, 23 और 20 और उसके पीछे वाले जो भी रिक्रूटमेंट्स हुए हैं उसके लिए। मतलब अगर आपको पुलिस के अंदर आपको अगर डेप्टी सुपरिंटेंडेंट पुलिस हो जाता है, dsp पोस्ट होता है, ये अच्छा पोस्ट होता है दोस्तों, ये पुलिस के अंदर एक बड़ा पोस्ट होता है, ठीक है। और ना ही सिर्फ पुलिस, इसमें आपका dc यानी डेप्टी collector जैसी पोस्टें होती हैं, audit ऑफिसर्स की पोस्ट होती हैं और बड़े-बड़े पोस्ट होते हैं स्टेट लेवल पर। अभी ये पोस्ट ना स्टेट लेवल पर बड़े होते हैं, मतलब गवर्नमेंट्स के अंदर अगर स्टेट गवर्नमेंट के बड़े ऑफिसर्स के बाद और उनके बाद अगर कोई ऑफिसों में बड़े पोस्ट आ रहे हैं, जो लोग जाकर काम कर रहे हैं, तो वो यही होते हैं, ठीक है। तो अगर आप लोग लेना चाहो ले सकते हो, एग्जाम के क्वेश्चन पेपर पिछले वाले देख सकते हो, देखने में आपका फ़ायदा होगा। मैं थोड़ा इसमें नीचे चलूँगा तो आप देखो करंट notification मैं आपको दिखाना चाह रहा था, तो मैं आपको दिखा देता हूँ। सबसे पहले video थोड़ा लंबा हो सकता है क्योंकि फाइल काफ़ी बड़ा है, सारी चीज़ें डिस्कस होंगी। आप देखो group1 सर्विस, और आप इसमें देखो 21 से लेके यानी कि कल आज, आज इसमें नोटिस आ गया है और आप देखोगे कि 14 मार्च को फॉर्म क्लोज हो जाएगा। यानी आपको कहीं ना कहीं इन्होंने जो समय दिया है ना, वो कहीं ना कहीं 20 दिन का समय मिला है सिर्फ, क्योंकि फरवरी मंथ के हिसाब से वो 20 दिन का ही समय होगा, तो 20 दिन का समय यहाँ पर दिया गया है, ठीक है। हम notification आपको दिखाएंगे। सबसे पहले हम दिखाते हैं शॉर्ट नोटिस, जो कि तेलंगाना स्टेट की पब्लिक सर्विस कमीशन द्वारा आया है। तेलंगाना स्टेट में एक हैदराबाद जगह है और वहाँ से नोटिस आया है। आपको बता दूं group1 सर्विस है, ये notification सेकंड है, मतलब इससे पहले एक नोटिफ recruitment दे चुका है 2024 के अंदर ही तेलंगाना स्टेट का पीएससी, ये सेकेंड है। और इसमें भी मैं आपको बता दूं बी उन्नीस तारीख को ये नोटिस आ गया था और आज सिर्फ अब इसमें जो है कल के बाद से फॉर्म चालू हो जाएगा। इन्होंने कहा है ये जनरल recruitment से group1 में, group1 में, ठीक है, ये अच्छे पोस्ट आते हैं। group1 पहले आएंगे, फिर group 2, group 3, group 4। Group 1 के पोस्ट अच्छे माने जाते हैं स्टेट लेवल में, ठीक है। आप देखोगे एप्लीकेशन इनवाइटेड ऑनलाइन ऑनलाइन फॉर्म भरेंगे जो भी लोग Qualification रखते हैं इसकी, आप लोग फॉर्म भर दोगे। मैं आपको बता दूं 23 फरवरी से फॉर्म स्टार्ट हो रहे हैं और 14 मार्च को क्लोज हो जाएंगे, यानी और for the various category of post, यानी आपको समय जो मिला है इसमें Apply करने का वो सिर्फ 20 दिन का है। यानी कि 23 से लेकर आप अगर देखते हो तो आपके पास वन वीक फरवरी में हो गया और 14 दिन मार्च के मंथ में हो गए, तो कहीं ना कहीं 20 दिन का समय मिला जो मैंने आपको बताया। group1 सर्विसेज आएंगे, टोटल vacancy 563 है। अभी आपके साथ डिटेल्ड notification भी डिस्कस होगा। मैं आपको बता दूं इसमें आपका जो है D R E Naveen Nicholas I A S हैं, आई ए एस सेक्रेटरी हैं, मतलब कि आई ए एस ऑफिसर के पोस्ट पर ये एक पर्सन है जिसका जिनके नाम है doctor E Naveen Nicholas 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 इनका नाम है और ये सेक्रेटरी हैं और इनके द्वारा हैदराबाद से नोटिस आ चुका है। ठीक है, तो india देश के जो है तेलंगाना स्टेट की हैदराबाद जगह से ये आईएएस ऑफिसर के द्वारा ये नोटिस आ चुका है। ठीक है, आगे बढ़ूंगा मैं थोड़ा सा। देखिए Telangana state public service commission Hyderabad notification second है 24 वालों का। आप इसमें पूरा समझेंगे, अब पूरा फाइल बताऊंगा आप लोगों को एक एक चीज़। ये group1 आता है स्टेट के अंदर। क्रोनोलॉजी ऑफ इवेंट आप समझिए, सिंपल सी बात है। एप्लीकेशन में आप करेक्शन कर सकते हो 23 मार्च से लेकर 27 मार्च के बीच तक, और अपने एडमिट कार्ड को आप लोग एग्जाम के 7 दिन पहले ही डाउनलोड कर पाओगे और उसको जो है आप up to 4 hour before the exam, exam शुरू होने से 4 घंटे पहले एडमिट कार्ड विंडो जो है बंद हो जाती है। मतलब एग्ज़ाम अगर किसी दिन के मान के चले 2 बजे होगा तो वो 10 बजे सुबह में आपका जो है एडमिट कार्ड विंडो बंद हो जाएगा डाउनलोड करने के लिए। तो कैंडिडेट को सिर्फ एग्ज़ाम के 4 घंटे पीछे ही वो एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकता है, उसके बाद नहीं कर सकता। एक चीज़ और बता दूं, इसमें आपका प्रीलिम्स एग्जाम एग्ज़ाम होगा, फिर मेंस होगा। मतलब ये जो है स्टेट लेवल में पीएससी recruitment है। पीएससी के अंदर आने वाला जो है आप लोगों का एक पब्लिक, आप इसमें ये कह सकते हैं कि तेलंगाना स्टेट का ये पीसीएस है। ठीक है, हालांकि है आप ऐसा कह सकते हो क्योंकि ये जो है आप जैसे जानते हो यूपी पीएस पी पीसीएस होता है, यानी यूपी स्टेट अपना पीएस पीसीएस कराता है, वैसे उसी तरीके से आप लोग इसको भी तेलंगाना स्टेट का पीसीएस कह सकते हो, पब्लिक जो है कंबाइंड सर्विस आप इसको कह सकते हो, क्योंकि इसमें बहुत सारे पोस्ट आते हैं। लेकिन जो करवाते हैं एग्ज़ाम वो आपका होता है पीएससी, वो कमीशन होता है, वो करवाते हैं इसको। आपको बता दूं इसका एग्ज़ाम मई के एंड में होगा प्रीलिम्स का, जैसे कि यूपीएससी वालों का भी उसी समय हो रहा होता है। और मेंस वालों का जो मेंस एग्ज़ाम में बैठेंगे, जो प्री पास कर जाएंगे, उनका सितंबर अक्टूबर में हो जाएगा। ऑनलाइन फॉर्म भरना है सभी को। कैंडिडेट को एडवाइस दी जा रही है कि अगर उसका खुद का इंटरेस्ट हो तभी फॉर्म भरे और फॉर्म क्लोज होने से पहले भर ले, ठीक है, और काफ़ी पहले भर ले जिससे कि उसका फॉर्म जमा हो जाए सही से। आपको बता दूं दोस्तों, यू जो आपका ये जो तेलंगाना स्टेट यानी टीएसपीएससी है ना, ये अपने Website पे एक रजिस्ट्रेशन कराते हैं, जैसे यूपीएससी और एसएससी वाले लोग करवा रहे हैं, जिसमें होता है ओटीआर। ओटीआर मतलब होता है कैंडिडेट गया, उसने अपना नाम डाला, जेंडर डाला, फादर नेम डाला, आईडी डिटेल्स डाली और उसने जो है ना एक बार में रजिस्ट्रेशन कर लिया। वो जो एक बार का रजिस्ट्रेशन होता है ना उसको ओटीआर।
कहा जाता है यहाँ पर, ठीक है। तो आप लोग OTR कर सकते हो। इन केस मान लेते हैं कैंडिडेट Apply कर रहा है पहली बार, तो उसको जो है यहाँ पर OTR करना ज़रूरी है। OTR करने के बाद ही वो फॉर्म भर पाएगा। OTR मतलब कि पहले वो रजिस्ट्रेशन करेगा, उसके बाद ही वो फॉर्म भरेगा। Candidate need to submit online application for this notification specifically. OTR is not considered as application for any post under any. देखिए इन्होंने OTR के बारे में कुछ बात बताई है। In case the candidate is applying for the first time, once applicant registered his her and, ठीक है, इन्होंने भाई साफ साफ कहा है OTR करोगे आप लोग Website पे वन टाइम रजिस्ट्रेशन, उसके बाद ही आप लोग फॉर्म भरोगे। वो कैंडिडेट, वो सारे लोग हु हैव अप्लाइड अर्लियर, जिन्होंने पहले कभी Apply किया था इसी notification पे 22 वालों में, जो कि कैंसिल हो गया, need to now cancelled, need to log in और re apply for this notification afresh. मतलब जिन लोगों ने पिछले recruitment पे फॉर्म भरे थे, ठीक है, तो उन लोगों को करना क्या होगा, उनको दोबारा से एक फ्रेश फ्रेश जो है फॉर्म भरना पड़ेगा, जैसे ये वाला होगा, ठीक है, अदरवाइज उनका फॉर्म कैंसिल माना जाएगा, ठीक है। तो मैं आपको सिंपल बता रहा हूँ भाई, OTR कर लेना। प्रीलिम्स एग्जाम आपका जो है OMR बेस्ड होता है, मतलब कि ये कंप्यूटर पर नहीं होता है, ये स्टेट तेलंगाना में OMR शीट पर होता है। इस तरह इस, इस तरह का एक पिंक कलर का शीट होता है, उस पर ऐसे सर्कल से पूरा भरा रहता है वो पेज, उसमें ऑप्शन लिखे रहते हैं क्वेश्चन नंबर 1 2 3 इस तरीके से। उसके सामने ऑप्शन होते हैं ए बी सी डी इस नाम से। आपको जिस भी क्वेश्चन का आंसर जो भी सही लगता है उसको आपको इस तरीके से पूरा डार्क भरना होता है, ऐसे करके भरना होता है, ठीक है। इस तरीके से वो एग्जाम होता है। अब ये कह रहे हैं कि हम OMR पर भी ले सकते हैं, कंप्यूटर पर भी ले सकते हैं, हमारा अभी कुछ पता नहीं है, हम किसी पर भी इस एग्ज़ाम को ले सकते हैं। इन्होंने कहा है कमीशन के पास ये राइट है कि वो कंडक्ट करे इस एग्ज़ाम को किसी भी मोड में, ठीक है। तो वो किसी भी मोड में करा सकते हैं एग्ज़ाम। आपको इतना याद रखना है कि आपका एग्ज़ाम या तो कंप्यूटर पर होगा या फिर शीट पर होगा, जो कि मशीन वाली शीट OMR होती है, ठीक है। अगर एग्जाम देखिए इन्होंने बोला एक नॉर्मलाइजेशन फार्मूला लगता है आपके रिजल्ट बनाने के लिए, अगर एक से ज़्यादा शिफ्ट में एग्जाम होता है, ये आपको पता ही होना चाहिए। वो फार्मूला आप लोग एनेक्सर 7 में देख सकते हो, मैं आपको आगे दिखा दूंगा। अब इसके अंदर, इसके अंदर एक बात और यहाँ पर ये कही जा रही है कि जो मेंस एग्जामिनेशन होगा, जो आपका मेंस एग्जामिनेशन होगा उसको कह रहे हैं डिस्क्रिप्टिव टाइप होगा वो। डिस्क्रिप्टिव टाइप मतलब कि भाई आपको पता है कि मेंस एग्जाम जो होता है इसमें पीएससी द्वारा उसमें आंसर जो होते हैं ना कैंडिडेट को, उसके आंसर उसको बताने पड़ते हैं क्या क्या होगा उसमें, तो वो हो जाता है डिस्क्रिप्टिव टाइप, ठीक है। तो ये सब आपका इस तरीके से होगा। तो ये सब आपने समझ लिया है। थोड़ा मैं आगे बढ़ूंगा। Option of medium of writing, आप किस किस मीडियम में अपने आंसर को कर सकते हो अपने प्रीलिम्स में और मेंस में, वो इन्होंने यहाँ बताया है, आपको बताऊंगा किस किस में आप लोग कर सकते हो। तो वो सब चीज़ें आप यहाँ से देख लेना। तो एक बार ये वाले पॉइंट सारे रीड कर लेना आप सभी लोग, जितने भी लोग सुन रहे हो इस चीज़ को रीड करना। प्रीलिम्स एग्जाम मैंने बता दिया मई में हो जाएगा इस बार का, और थोड़ा आगे बढ़ूंगा इसी में।
जैसे ही प्रीलिम्स का रिजल्ट आ जाएगा तुरंत बता देंगे कि भाई मेंस एग्जाम एक्चुअल में किस दिन होगा, ठीक है। अभी एक्चुअल डेट नहीं आई है। और एक चीज़ और कहूँगा, अगर आप लोग तेलंगाना स्टेट की डिप्टी collector civil सर्विसेज में जाओगे या एग्जीक्यूटिव ब्रांच में जाना चाहते हो तो 45 Vacancy's हैं। एज आप लोगों की फर्स्ट ऑफ जुलाई 2024 में 18 होनी चाहिए और 46 मैक्स टू मैक्स होनी चाहिए। Salary देंगे आपको फिर 60,000 से लेके 1,40,000 तक की, यानी कहीं ना कहीं आप लोगों को 60,000 पर मंथ होगा Salary. अदर अलाउंस भी होते हैं इन सारे पोस्टों पर, जितने भी पोस्ट हैं सब पर होते हैं। तो कहीं ना कहीं आप लोगों को इस वाले पोस्ट पर, dc वाले पोस्ट पर सिक्सटी थाउजेंड, सिक्सटी थाउजेंड प्लस मिलेंगे। अगर आप dsp पोस्ट लेते हो, मतलब स्टेट की पुलिस के अंदर अगर आप लोग dsp बन जाते हो, डिप्टी सुपरिंटेंडेंट ऑफ पुलिस में, तो आपकी 115 वैकेंसियाँ हैं, मतलब 115, जिसमें से आपको बता दूँ 21 से 35 के बीच वाले लोग फॉर्म भरेंगे। और 60,000 रुपीज़ जो है पर मंथ Salary होगा। और कमर्शियल टैक्स ऑफिसर चाहिए इनको 48 वैकेंसी के साथ। अब देखिए हर पोस्ट की वैकेंसियाँ अलग है, Salary अलग है और एज अलग है, ठीक है। तो अपने अच्छा आराम से देखें, एक एक चीज़ को देखें। अगर आप लोग जेल के लिए जा रहे हो, अगर आप लोग सुपरिंटेंडेंट ऑफ जेल में जाते हो, मतलब D S L, D S J में अगर आप जाओगे, या आप लोग रजिस्ट्रार के लिए जाते हो, अगर आप पंचायत ऑफिसर्स के लिए जा रहे हो, अगर आप लोग कमिश्नर ऑफ लेबर में जाओगे तो उसके लिए भी आप लोग वैकेंसियाँ देख सकते हो। तो ये सारी वैकेंसी आपके लिखी हुई हैं। टोटल वैकेंसी आप यहाँ से देखोगे तो आप लोगों की 563 वैकेंसी टोटल इस बार की आई है। Notice इन्होंने आप इसमें इन्होंने नोट में कुछ बातें कही हैं, इसको एक बार आप लोग रीड कर सकते हो। एक बार मैं और एक चीज़ बता दूँ, आपने वैकेंसियाँ भी समझ ली, अब आप लोग eligibility समझिए। Eligibility ये है कि कैंडिडेट की हेल्थ अच्छी हो, उसकी एक्टिव हैबिट्स हो, उसकी मतलब अच्छी हैबिट वाला हो, फ्री फ्रॉम एनी बॉडी, उसको कोई बॉडी से जुड़ा हो कोई डिफेक्ट जो है ना हो, ठीक है, वो मतलब उसकी बॉडी में कोई भी ऐसी खराबी ना हो, वो सही हो, इस बात का ध्यान रखें। और वो जो है india सिटीज़न होना चाहिए। इन्होंने देखिए eligibility में कहीं भी ये चीज़ नहीं डाली है कि तेलंगाना का नागरिक हो, मतलब तेलंगाना में ज़रूर रहता हो, इस बात को नहीं डाला इन्होंने। मतलब कहने का यही है पूरे india देश को कवर कर दिया इसने, इस Notice ने, ठीक है। एजुकेशनल Qualification आप सिंपल समझो, कैंडिडेट जो भी लोग Qualification रख रहे हैं वो उनकी जो है 19 फरवरी तक की ही मानी जाएगी, ठीक है। Qualification इस डेट की मानी जाएगी, हालांकि एज में फ़ायदा आप लोगों को फर्स्ट जुलाई 24 तक के हिसाब से मिल जाएगा, ठीक है। अब मैं आपको Qualification बताने वाला हूँ एक एक पोस्ट का। अगर आप लोग dc यानी डिप्टी collector का पोस्ट लेने जाते हो तो आप ये समझो कि must possess a bachelor degree of any recognised university in India, मतलब किसी भी यूनिवर्सिटी से अगर आपने बैचलर degree पास आउट किया है, चाहे वो B C A, B com, B B A, B A, B tech, B architecture, B planning, L L B, कोई सा भी हो, मास्टर्स वाला भी apply कर सकता है, उसके पास मिनिमम बैचलर होना ही चाहिए।
चाहे वो किसी भी यूनिवर्सिटी इंस्टीट्यूट से पूरे india देश में कहीं से भी करके आया है, फॉर्म भर सकता है। अगर किसी को dsp पोस्ट चाहिए तो उसका बैचलर degree होना चाहिए किसी भी फील्ड का। अगर उसको कमर्शियल टैक्स ऑफिसर चाहिए तो भी उसका बैचलर degree किसी भी फील्ड का हो सकता है। अगर वो रीजनल ट्रांसपोर्ट ऑफिसर का पोस्ट लेगा तो उसका degree जो होगा ना वो इंजीनियरिंग का होगा, मतलब वो मैकेनिकल इंजीनियरिंग का होगा या फिर वो ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग का होगा, या इन फील्ड्स में से कहीं से होगा तो वो भर सकता है फॉर्म, ठीक है। सेम अगर आप पंचायत सर्विस में जाते हो तो आपका बैचलर degree किसी फील्ड का ले लिया जाएगा। डिस्ट्रिक्ट रजिस्ट्रार में भी आप लोगों का किसी फील्ड का कैंडिडेट फॉर्म भर सकता है। और जो आपका सुपरिंटेंडेंट ऑफ जेल में जो डेप्टी है, मतलब कि D S J, D S J, तो इसके लिए इन्होंने साफ बोला है बैचलर degree किसी फील्ड का कैंडिडेट फॉर्म भर सकता है। पूरे india का, पूरे india में कहीं से भी वो जाकर पूरे india देश में किसी भी इंस्टीट्यूट में गया वो और बैचलर degree पास आउट कराया, उसका सर्टिफिकेट उसको मिल गया, फॉर्म भर सकता है। अगर किसी को असिस्टेंट कमिश्नर ऑफ लेबर का पोस्ट चाहिए तो उसका degree किसी भी फील्ड में हो सकता है, ठीक है। आगे बढ़ूंगा मैं इसी तरीके से असिस्टेंट excise सुपरिटेंडेंट में इन्होंने बताया है म्यूनसिपल कमिश्नर ग्रेड सेकंड के आपको बता दूं आपकी degree बैचलर की होनी चाहिए किसी भी फील्ड की, भाई किसी भी फील्ड का graduate इस वैकेंसी को ले सकता है, समझ रहे हो। तो हाँ, तो काफ़ी सारी ऐसी पोस्ट हैं जो बैचलर degree ही मांग रही हैं, सिर्फ कहती हैं कि भाई बैचलर degree हो कैंडिडेट की किसी भी फील्ड में तो फॉर्म भर दे। बस कुछ आपका जो ट्रांसपोर्ट वाला है उसमें इंजीनियरिंग वालों के लिए इन्होंने साफ बोल दिया। जैसे आप लोग असिस्टेंट ट्रेजरी ऑफिसर में जाओगे या फिर असिस्टेंट अकाउंट्स ऑफिसर में जाओगे, ए ए ओ और ए टी ओ और असिस्टेंट लेक्चरर का पोस्ट जो आपका रहेगा उसके लिए मैं आपको बता दूं कि आपका degree जो होगा वो कॉमर्स का होना चाहिए या इकोनॉमिक्स का हो, ठीक है। ट्रेजरी में आपका जो है रहेगा कॉमर्स का, अकाउंट्स वालों के लिए कॉमर्स चाहिए होगा, इकोनॉमिक्स चाहिए होगा, और अकाउंट्स वालों का मैथ्स का भी हो सकता है, मतलब उनका degree कॉमर्स फील्ड का होगा तो वो फॉर्म भर सकते हैं। कॉमर्स का नहीं भी है तो मैथ्स वाला फॉर्म भर सकता है, ये सब रहेगा। मतलब बीएससी हो गया, ठीक है, बीकॉम हो गया, इन मैथ्स हो गया, इन इकोनॉमिक्स हो गया, इन अकाउंट्स हो गया, तो वो फॉर्म भर सकता है, ये उसका रहेगा, ठीक है। कम से कम वो सेकंड क्लास जो है, at least a second class in the subject, कम से कम वो सेकंड क्लास लेवल से तो पास हुआ ही हो उसके अंदर, तो वो फॉर्म भरेगा। तो कहीं ना कहीं आप लोगों के लिए इतना ही है कि कैंडिडेट graduate होना चाहिए, उसके पास ग्रेजुएशन की degree होगी तो वो फॉर्म भर सकता है। अब मैं आपको बताता हूँ डिस्टेंस लर्निंग वालों का क्या हुआ है यहाँ पे। एप्लीकेंट जिसके पास जो है degree है लेकिन वो ओपन यूनिवर्सिटी से, मतलब ऐसी यूनिवर्सिटी से degree करी है उसने जो कि उसकी डिस्टेंस एजुकेशन में आती है। डिस्टेंस एजुकेशन मतलब कि भाई वो डे-, डेली बेस में स्कूल या यू-, वो यूनिवर्सिटी नहीं गया, इंस्टीट्यूट नहीं गया है, उसने जो है सिर्फ एग्ज़ाम दी है या फिर वो सिर्फ एग्ज़ाम देने ही जाता था, एग्जा-, जाता था या जाती थी, सिर्फ रेगुलर बेस में नहीं जा रहे थे वो लोग। तो उनको इन्होंने बताया है कि आप लोग एलिजिबल हो या नहीं। ठीक है भाई, आप लोग भी एलिजिबल हो, इन्होंने बता दिया आप लोग भी इसमें एलिजिबल हो। देखिए मैं आपको बता दूं, यूनिवर्सिटी ने उन्होंने साफ साफ कहा है Value not accepted of purpose of education qualification, ठीक है। हाँ, अगर आप लोगों ने डिस्टेंस एजुकेशन भी करा है लेकिन आपका यूजीसी ने अप्रूव करा है उस degree को या फिर ए आई सी टी ने अप्रूव करा है तो वो एक्सेप्ट करेंगे, अदरवाइज हम उसको एक्सेप्ट नहीं करेंगे, ठीक है। एजुकेशनल Qualification आप लोगों ने समझ लिया भाई, बैचलर पास आउट वाले फॉर्म भर देना, चाहे आपके जो सब्जेक्ट में Qualification होना ही चाहिए, ठीक है। और बहुत सी ऐसी पोस्ट हैं जिसमें किसी भी बैचलर को वो vacancy मिल जाएगी। ज़रूरी नहीं है कि अगर पुलिस का vacancy चाहिए तो ऐसी कोई बैचलर degree चाहिए जिसमें पुलिस का कोई सब्जेक्ट आ रहा हो, ऐसा नहीं है। आपका सिर्फ अकाउंट और ट्रांसपोर्ट वालों में लिखा है कि आपका जो है इंजीनियरिंग का हो या फिर कॉमर्स वाली फील्ड का हो degree तो वो एक्सेप्ट होगा, बाकी सब में तो सिर्फ बैचलर मांग रहे हैं। फिजिकल रिक्वायरमेंट आपको बता देता हूँ, अगर कैंडिडेट पोस्ट कोड दो और नौ में जाता है, जैसे आप लोग देखोगे यहाँ पर ये सारे आपके पोस्ट कोड हैं। पोस्ट कोड अगर आप दो पे जाते हो यानी कि dsp का पोस्ट लोगे अगर आप लोग, और पोस्ट कोड नौ यानी अगर आप लोग ए ई एस का पोस्ट लोगे तो आप एक्साइज सर्विस के अंदर, तो आपको सिंपल बताना चाहता हूँ कि आप लोगों का one sixty sixty five centimetre minimum height हो, ठीक है। हाँ, और इसमें इन्होंने ये भी बोला है must be not less than, इससे कम हाइट नहीं होनी चाहिए। और इन्होंने ये भी कहा है साथ ही साथ राउंड द चेस्ट, चेस्ट के चेस्ट का इन्होंने मेजरमेंट भी बता दिया है, 86.3 सेंटीमीटर बताया इन्होंने। और पाँच सेंटीमीटर का इन्होंने बोला है कि आपका जो है चेस्ट मेजरमेंट में जो है विद एक्सपेंशन के साथ और विदाउट एक्सपेंशन में गैप आना चाहिए। कैंडिडेट मेडिकली फिट हो, ठीक है। जो medical बोर्ड है आप लोगों का हैदराबाद में, वहाँ से ये, वहाँ से आपको सेटिस्फाई करना होगा कैंडिडेट को कि वो मेडिकली फिट होना चाहिए, तो वो फॉर्म भर सकता है। तो कैंडिडेट पुलिस में जाएगा, अगर एक्साइज में भी जाएगा तो उसको मेडिकली फिट होना ज़रूरी है, इस बात का ध्यान रखा जाए आपके द्वारा। बाकी ये पॉइंट एक बार रीड कर लेना आप सभी लोग। आपको मेडिकली मैं बता दूं, जैसे कि अगर आप medical स्टैंडर्ड का पूछोगे तो आपका जो राइट आइज़ है उसके लिए इन्होंने बोला है six by six distance vision हो, नियर विजन मतलब पास का जो दिख रहा है वो जीरो पॉइंट सिक्स जो है आपका दिखना चाहिए। लेफ्ट आई में इन्होंने बताया है बेटर आई कौन सी होती है, इन्होंने ये भी बताया वर्स्ट आई किसको कहते हैं, और वो और बेटर आई के अंदर भी आपको कैसे पता लगेगा कि आपकी आई बेटर है, आपकी आंखें ऐसी हैं कि आप सही से देख पाते हो कोई भी चीज़ें, तो उसको बेटर आई कहते हैं। तो ये medical स्टैंडर्ड का video अलग आएगा जो कि जनरल सारे ही एग्जाम्स को कवर कर रहा होगा, india के ही नहीं बल्कि पूरे world के सारे एग्जाम्स को कवर करके एक medical स्टैंडर्ड का video आपके लिए लाया जाएगा, ठीक है, जिससे कि वो सारे पूरे world के medical एग्जाम्स के ऊपर एक बार में आपको दे दिया जाएगा। अभी आप इतना समझिए कि अगर आपका इनमें से अगर है, अगर आपका बेटर आई होगा तो आपका ये सब चीज़ें फुलफिल होंगी, तो आप लोग आसानी से इन वैकेंसियों को ले सकते हो अगर आपका मेडिकली इस तरीके से सेटिस्फाई कर रहा है।
ठीक है। अभी एक ऊपर एक पोस्ट कोड था दोस्तों जीरो सेवन, उस पोस्ट कोड के लिए one sixty seven point six six centimetre height हो और eighty six point three centimetre आपका चेस्ट का मेजरमेंट होना चाहिए, minimum, with a minimum expansion of पाँच सेंटीमीटर, पाँच सेंटीमीटर विद एक्सपेंशन के साथ भी आपका इसमें आएगा, ठीक है। तो इस बात का थोड़ा ध्यान रखा जाए दोस्तों, आपके द्वारा ये चीज़ें लगती हैं आप लोगों के फिट होने की प्रूफ करने के लिए। रिजर्वेशन इस recruitment में जो होगा वो एस सी एस टी और इन सब के लिए जो भी होगा वो तेलंगाना राज्य के लोगों के लिए ही होगा, मतलब जो भी स्टेट के बाहर के लोग हैं उनके लिए रिजर्वेशन नहीं है, ठीक है। जो कैंडिडेट इससे बिलोंग कर रहे हैं relaxation will also be consider for open category, ठीक है भाई। आपको समझ आ रहा होगा ना रिलैक्सेशन किसको मिलेगा किसको नहीं मिलेगा, मैंने आपको यहाँ बताया। तो तेलंगाना स्टेट की गवर्नमेंट और तेलंगाना राज्य में जिनको मिलना है रिजर्वेशन उन्हीं को मिलना है, बाहर वालों को नहीं मिलेगा इस वैकेंसी पर रिजर्वेशन। थोड़ा आगे बढ़ूंगा, कम्युनिटी में आप लोग समझ लेना एक बार। और रिजर्वेशन लोकल कैंडिडेट के लिए इन्होंने बताया, लोकल कैंडिडेट का 95% रिजर्वेशन है सारे पोस्टों पर, ठीक है। लोकल कैंडिडेट कौन होते हैं वो इन्होंने यहाँ बताया है, वो आप यहाँ से समझ लेना कि भाई लोकल कैंडिडेट कौन है तेलंगाना की इन वैकेंसियों के लिए। तो वो एक बार ये ये सारे पॉइंट रीड करेंगे ज़रूर अच्छे से, ठीक है। मल्टी, मल्टी जोन इन्होंने बताया, इन्होंने फॉलोइंग देखिए present multi zone in the Telangana wide, ठीक है। ये अब ये लिस्ट किस चीज़ की है मैं आपको बता देता हूँ। हाँ लोकल, अब देखिए इन्होंने बताया था कि तेलंगाना स्टेट में मैं आपको बताता चलता हूँ मल्टीपल मल्टी जोन है, मतलब कि तेलंगाना स्टेट में जितनी भी जगहें हैं उनमें से कुछ जगहों के यहाँ पे नाम लिखे हैं, जैसे कि आदिलाबाद है, निर्मल है और निजामाबाद है और जागित यल डिस्ट्रिक्ट है, करीमनगर है और सिर, सिर सीला सिरसिला रजना है और सिद्दीपेट है, मेडक है और कर, कामारेड्डी डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पर। ये सारी जगहें हैं, ये आपकी तेलंगाना स्टेट में है। तो उसके हिसाब से इन्होंने सारी जगहें मेंशन करके बताई हैं कि कौन-कौन सी जोन वाइज आपका जो एरिया है स्टेट में आता है, और इसके हिसाब से इन्होंने ये क्लियर कराया है कि लोकल जो है, लोकल एरियाज़ कौन-कौन से हैं स्टेट में, वो ये साफ-साफ क्लियर कर रहे हैं यहाँ पे। तो उसको एक बार देख लें। एज रिलैक्सेशन मैं आपको बता दूं, अगर आप स्टेट गवर्नमेंट के किसी भी विभाग में काम कर रहे हो तो पाँच साल का आपका जो है रिलैक्सेशन मिल जाएगा। अगर आप एक्स सर्विस मैन हो यानी नेवी आर्मी एयरफोर्स में जाकर india देश की अगर काम करके आए हो तो पाँच साल तीन साल वहाँ एक जो है आपका अपर एज बढ़ जाएगा। और एनसीसी वाले हो तो भी तीन साल मिल जाएंगे। और एससी एसटी हो और ई डब्ल्यू एस और बीसी वालों में आते हो तो पाँच साल होंगे, और डिसेबल्ड वाले हो तो आपके दस साल जुड़ जाएंगे। लेकिन याद रखना स्टेट के हो तभी, ठीक है, स्टेट के बाहर वाले अगर रिजर्वेशन में आ रहे हो तो नहीं होगा। हालांकि एक्स सर्विस मैन में कुछ बातें लिखी होंगी इनकी।
वो आप चेक कर सकते हो। हाउ टू Apply मैं, मैं आपको बताऊंगा दोस्तों, ये परसों फॉर्म चालू हो जाएगा तो फिर मैं आपको पूरा प्रोसेस दे दूंगा कि कैसे फॉर्म Apply होगा। पहले OTR करेंगे हम लोग, एक रजिस्ट्रेशन करेंगे, उसके बाद हम पूरा फॉर्म भरेंगे। तो इस तरीके से आपको समझाया जाएगा सारी चीज़ें, ठीक है। Fees अभी लोग कहेंगे कि Fees कितनी ली जा रही है, तो Fees दो सौ रुपये ली जा रही है। हर कैंडिडेट को दो सौ रुपये Fees देनी होगी यहाँ पे। एग्जामिनेशन Fees भी कैंडिडेट को देनी है, हर कैंडिडेट को एक सौ बीस रुपये एग्जाम की Fees देनी है और दो सौ रुपये उसको प्रोसेसिंग Fees देनी है कि भाई आपके जो फॉर्म है उसको प्रोसेस में कर रहे हैं बड़े बड़े ऑफिसर वहाँ बैठकर तेलंगाना स्टेट में, तो उसके लिए आप लोगों को दो सौ रुपये उसके देने होंगे और सौ एक सौ बीस रुपये आपके एग्ज़ाम के लिए जाएंगे जो आप एग्ज़ाम दोगे, ठीक है। जितने भी अनएम्प्लॉयड कैंडिडेट हैं, जिन ऑल अनएम्प्लॉयड कैंडिडेट एग्जाम्प्टेड, मतलब जिन लोगों के पास एम्प्लॉयमेंट नहीं है, जॉब नहीं है, तो भाई जब वो जो उनके पास एम्प्लॉयमेंट नहीं है उनसे ये लोग कोई भी Fees नहीं लेंगे। प्लस वो लोग जो कि एम्प्लॉय हैं गवर्नमेंट्स के किसी भी PSU में या फिर स्टेट सेंट्रल में, तो उनसे भी पैसे नहीं लिए जाएंगे, ये इन्होंने साफ साफ बता दिया है, ठीक है। मोड ऑफ पेमेंट, पेमेंट कैसे करेगा कैंडिडेट? पेमेंट करेगा ऑनलाइन में, वो क्रेडिट कार्ड से करे, डेबिट कार्ड से करे, नेट बैंकिंग से करे, और जितने भी ऑप्शन उसको मिल रहे हैं उससे जाकर पेमेंट कर सकता है। पेमेंट भरने के बाद उसको वापस नहीं मिलेगी, इस बात का ध्यान रखेगा वो। अभी इसमें इन्होंने ये भी बताया कि आपका एग्ज़ाम का Syllabus क्या होगा, क्योंकि आप जानते हो प्रीलिम्स एग्ज़ाम में आप लोगों ने स्कीम जाननी है कि भाई पैटर्न किस तरीके से फॉलो होगा और कौन सा Syllabus होगा। तो एनेक्सर सेकंड नाम के पॉइंट में पूरा Syllabus इसमें दिया गया है। सेंटर में बताना चाहता हूँ प्रीलिम्स का एग्ज़ाम कहाँ होगा, तो प्रीलिम्स का एग्ज़ाम होने वाला है आसिफाबाद में और मन मंचेरियल में होगा और पेडड्डा पेड पेड पेडड्डापल्ली और इसके अलावा जयाशंकर भूपा भूपालापल्ली और मुलुगु में और अलीदाबाद में, निर्मल में और निजामाबाद और जगितियल और करीमनगर और इन सारी जगहों पे इसका एग्ज़ाम होना है। मतलब कहीं ना कहीं ते, तैंतीस, थर्टी थ्री ऐसे बड़े बड़े एरियाज़ होंगे, बड़े बड़े ज़िले जितने भी हैं पूरे स्टेट में, उसमें थर्टी थ्री ज़िलों को इंक्लूड कराए इन्होंने आपके एग्ज़ाम सेंटर रखने के लिए। मतलब सेंटर्स की संख्या हो सकता है वो चार सौ पाँच सौ के करीब जाए, एक्चुअल सेंटर्स की संख्या बता रहा हूँ, ठीक है। एप्लीकेंट को चूज़ करने होंगे दस ऐसे सेंटर्स, दस ऐसे ज़िले उसको चूज़ करने हैं तेलंगाना स्टेट के। अगर कैंडिडेट आउटसाइडर भी होगा तो तेलंगाना स्टेट में जाके ही एग्ज़ाम देगा, लेकिन उसको दस ज़िले अपनी लिस्ट में डालने हैं जिसमें से उसको आराम से उसको सेंटर अलॉट हो जाए, ठीक है। हाँ, प्रीलिम्स एग्ज़ाम ऑब्जेक्टिव टाइप होता है दोस्तों, उसमें एमसीक्यू होते हैं, चाहे वो आपका कंप्यूटर पर हो जाए, OMR पर भी हो जाएगा, तो चार चार ऑप्शन आने हैं, चार में से एक एक ऑप्शन सही होता है, बाकी सारे गलत होंगे, ठीक है। हाँ, अभी आप लोग ये जानना चाहते हो कि एक बार आपकी डिस्ट्रिक्ट फाइनल हो जाएगी तो आपको वहीं जाकर एग्ज़ाम देना होगा।
जैसे देखिए यहाँ पर एक इन्होंने एग्जाम्पल ले लिया कि भाई हमने दस दस ज़िलों का एग्जाम्पल ले लिया। इस तरीके से आप लोगों को दस जो है टोटल ज़िलों को रखना है अपने लिस्ट में। आप अपनी मर्जी से पूरे स्टेट के किसी भी दस ज़िले को डाल सकते हो। अभी ऐसे लोग होंगे जो दूर दूर से आएंगे, दूसरे दूसरे राज्य से इधर जाएंगे, तो उनको तो यही कहूँगा कि भाई आप लोगों के आसपास जो एरिया आ रहे हैं ना उनको पहले रख लो, क्योंकि आप लोग पहले ही दूर से जा रहे हो, है ना। बाकी आपको वैसे तो फ़र्क पड़ता नहीं है कि भाई जब तेलंगाना इतना दूर जा ही रहे हो तो आप कहीं भी जा सकते हो, लेकिन मेरे हिसाब से मानो तो आप लोग अगर आउटसाइडर हो तो आसपास के एरिया को रखना, ठीक है। क्वेश्चन पेपर जो आपका आएगा इंग्लिश में आएगा दोस्तों, और वो आपका जो है इंग्लिश के अलावा तेलुगु और उर्दू लैंग्वेज में भी क्वेश्चन पेपर आपको मिल जाएगा, क्योंकि तेलंगाना स्टेट में मोस्टली लोग तेलुगु बोलते हैं, तो उस लैंग्वेज में भी उनको देना ज़रूरी है क्वेश्चन पेपर को, ठीक है। हाँ, अभी इन्होंने बोला है कि आपकी ओ एम आर शीट को इनवैलिड मान लिया जाएगा अगर एप्लीकेंट ने बबल को सही से नहीं भरा है, बबल में गलतियां करी हैं, बुकलेट का सीरियल नंबर नहीं डाला, क्योंकि बुकलेट सीरियल नंबर मशीन में उसमें आपका मशीन जो चेक करेगा वो सीरियल नंबर से ही चेक करता है, ठीक है। तो अब ये गलतियाँ अगर लोग कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं वो सारे पैटर्न को जानते हुए भी गलती कर रहे हैं तो गलत कर रहे हैं। बाकी मैं आप लोगों को एक video दे दूँगा ओ एम आर के ऊपर कि भाई ओ एम आर शीट भरते कैसे हैं, ठीक है। लोगों को ओ एम आर पता नहीं है कि कैसे भरा जाता है। बाकी तो सिंपल ही होता है दोस्तों, आपका रोल नंबर आपने एडमिट कार्ड से देखकर ओ एम आर पर भरना है, अपने क्वेश्चंस के आंसर्स को डार्क करते जाना है जो भी आपको सही लगता है, लेकिन उससे पहले आप लोग श्योर हो जाएं कि वो आंसर आपका सही है, ठीक है। ओ एम आर होगा तो वो किस केस में कैंसिल होगा, मोस्टली मेरे को लग रहा है इनका एग्जाम ओ एम आर में ही हो जाएगा, कंप्यूटर पर भी हो सकता है, ठीक है। आंसर की मिल जाएगी प्रीलिम्स एग्जाम के बाद, आंसर की मिल जाएगी आप लोगों को, जिसमें ये होगा कि किस क्वेश्चन का कौन सा आंसर सही है, उससे आप लोग मैच कर सकते हो, ठीक है। अभी आप लोग ये कहोगे कि भाई मेंस में कितने लोगों को भेजा जाता है, तो प्रीलिम्स की एक कट ऑफ आती है, ठीक है, कंप्राइजिंग उसमें आपका जैसे जनरल स्टडीज़ और मेंटल एबिलिटी का जो टेस्ट हो रहा है ना, उसमें मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आपको मेंस में बैठाने के लिए इसमें आप लोगों को ये कहा जाता है कि मेंस में आप, आप लोग सिर्फ फिफ्टी टाइम्स लोग मेंस में जाते हैं। जैसे इनकी वैकेंसी है फाइव हंड्रेड सिक्सटी थ्री है ना वैकेंसी, तो उसको आप लोग फिफ्टी से क्रॉस कर लो, इंटू मल्टीप्लाई कर लो, तो जितना भी उसका आ जाएगा, जैसे मैं मान लेता हूँ सिक्स हंड्रेड वैकेंसी में मान लेता हूँ, ठीक है, तो उसका टेन टाइम्स हो जाता है सिक्स थाउजेंड, ठीक है, सिक्स हंड्रेड का सिक्स थाउजेंड हो जाएगा, और उसके बाद सिक्सटी थाउजेंड हो जाएगा उसका हंड्रेड टाइम, यानी कि कहीं ना कहीं तीस हज़ार लोग के करीब करीब लोग जिसमें जो है मेंस को देंगे। टोटल लेंगे तो उतने ही लोग, लेकिन ये लोग इनका प्रोसेस इस तरीके से है कि हम इतने टाइम्स लोगों को आगे भेजेंगे और उसके अंदर इन्होंने कट ऑफ भी डिसाइड करना है, तो कितनी सारी चीज़ों से रोकना है लोगों को, वो सारा फिक्स रहता है, क्योंकि वैकेंसियाँ जितनी हैं उतनी ही मिलेंगी, ये तो कंफर्म है, यानी कॉम्पिटिशन तो है आप लोगों का यहाँ पर, ये तो आप लोग भी मानते हो। बाकी आप इस चीज़ को देख सकते हो।
अब ऐसे लोग भी होंगे जो प्रीलिम्स एग्जाम दे रहे हैं, उनके सेम मार्क्स आ जा रहे हैं, तो हम किसको सिलेक्ट करें भाई रैंक में, किसको रैंक वन दे किसको टू दे। तो उसके लिए इन्होंने बहुत, बहुत सारी चीज़ें डाली हैं जिसके बिहाफ पर ये लोग टाई केस सॉल्व कर देंगे। तो टाई केस सॉल्वर के लिए आप यहाँ से सारी चीज़ें देख सकते हो। क्वालिफाइंग मार्क्स आपके लिए इन मेंस के लिए कितने रहेंगे, मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स आपके रहेंगे चालीस परसेंट से ज़्यादा आपको लाने हैं हर पेपर के अंदर, ठीक है, तभी आप लोग पास आउट माने जाओगे। और क्वालिफ मेंस एग्जाम के अंदर, और आप लोग अगर एस सी एस टी या फिर डिसेबल्ड हो तो आप तीस परसेंट कम से कम लाओ एग्जाम में, नहीं तो आप लोग पास नहीं माने जाओगे, मेंस के लिए बता रहा हूँ ये, ठीक है। Vacancy's में चेंज देखो इन्होंने साफ बोला vacancy will be, vacancy में अगर कोई चेंज होगा तो हो सकता है आगे चल के, लेकिन आप इतना मानो देखिए कई कई बार देखा गया है, स्टेट पीसीएस में देख लो, है ना, स्टेट पीएससी के एग्जाम्स में देख लो, group1 2 3 इन सब में ये देखा गया, हर जगह यही देखा जाता है कि वैकेंसी में कई बार चेंज हुए हैं फाइनल recruitment तक, क्योंकि आप लोगों का जो डेटा होता है ना भाई स्टेट लेवल पर कई सारे विभाग चल रहे होते हैं, तो आपका जो फाइनल रिजल्ट आता है तब तक पता लगता है कि वैकेंसियाँ बढ़ सकती हैं, तो वहाँ भी पता लगता है कि भाई ये वैकेंसी आई है तो इनको हम और जोड़ देते हैं। और एक चीज़ और है, अगर मान लो recruitment में वैकेंसी खाली रह जाती है तो उनको क्या कर देते हैं ये लोग, अनफिल्ड और नॉट ज्वाइनिंग वैकेंसी जो है वो आपकी अगले recruitment में डाली जाती है, मतलब कि जो पच्चीस वाला recruitment होता है ये उठाकर वहाँ डाल दी जाती है। ये चीज़ें होती हैं इस तरीके से, ठीक है। एक बार ये सारे पॉइंट आप रीड करोगे, इसको अच्छे से रीड कर लेना, सारे पॉइंट लिखे हुए हैं आप लोगों के। हाँ, अब मैं आपको देखिए एनेक्सर नाम से दिखाने वाला हूँ। एनेक्सर एक से लेकर सात चीज़ें दिखाऊंगा, जिसमें आपको वैकेंसियों का ब्रेकअप बताऊंगा, Syllabus दिखाऊंगा, लिस्ट ऑफ कम्युनिटी कौन कौन सी है वो बताऊंगा, और कौन कौन से स्पोर्ट वाले कैंडिडेट फॉर्म भर सकते हैं, पेमेंट कैसे करी जाएगी उसके ऑप्शन दिखाऊंगा। तो बहुत सारी चीज़ें आपको दिखानी है यहाँ पर, आपको सारी चीज़ें दिखा देता हूँ। मेमोरेंडम ऑफ मार्क्स इन्होंने साफ साफ बताया है किस तरीके से होता है, किस तरीके से मार्किंग होगी, सारी चीज़ें इन्होंने बताई है, ठीक है। अभी मान के चलो कोई कैंडिडेट सही से एग्जाम के प्रोसेस को फॉलो नहीं करेगा तो उसको डिबार्ड कर देंगे ये लोग, मतलब बाहर कर देंगे recruitment से। इस बात का ध्यान रखना है सभी को। चलिए अब मैं आता हूँ एनेक्सर वन पर। एनेक्सर वन है आप लोगों का वैकेंसियों का। देखिए मल्टीपल जोन, आपने ऊपर देखा होगा दो तरह की जोन दिखी थी जिसमें आपके स्टेट तेलंगाना के काफ़ी सारे एरियाओं का लिस्ट था, ठीक है। तो आपको बताना चाहता हूँ, अगर आप लोग डेप्टी collector, आप लोग अगर डेप्टी collector dc का वैकेंसी लोगे, डेप्टी collector का लोगे civil सर्विस में या फिर एग्जीक्यूटिव ब्रांच में, तो आपको सिंपल कहूँगा अगर आप पहले वाले जोन में जाते हो, पहले वाले जोन के एरियाज में जाते हो, तो टोटल वैकेंसियों की संख्या आपको बताना चाहता हूँ वहाँ पर बीस है।
उन 20 में से स्पोर्ट वालों को नहीं मिल रही है, आर्मी वालों, नेवी वालों को नहीं मिलेगी, यानी फोर्सेस वालों को नहीं मिलेगी। आगे बढ़ते हैं, डिसेबल्ड को मिल जाएगी एक वैकेंसी यहाँ पर, एसटी को मिलेगी दो, एससी को मिलेगी तीन। बैकवर्ड क्लासेस आपको बता दूं दोस्तों, तेलंगाना स्टेट में बैकवर्ड क्लासेस ए से लेकर ई तक हैं, मतलब पांच तरह की बैकवर्ड क्लासेस बनाई गई हैं पूरे तेलंगाना स्टेट में, ए से लेकर ई तक। तो उसमें आप देखोगे अगर इसमें से किसी में भी आते हो तो अपनी वैकेंसी रीड कर लेना। अगर आप लोग तेलंगाना स्टेट में ई डब्ल्यू एस हो तो आप वैकेंसी रीड कर लो अपनी। ओ बी, ओ सी, आप लोग अगर ओपन कैटेगरी वाले हो तो आपकी वैकेंसी ये वाली होंगी। तो मल्टीपल जोन पहले वाले में जो ओपन कैटेगरी है वहाँ पर छः वैकेंसी इसमें दी गई हैं, ठीक है। इस तरीके से रीड करना है। ओपन वालों की छः दी हैं, बाकी टोटल तो टोटल तो ट्वेंटी दे दी इन्होंने। इसके आगे मैं बढ़ूंगा तो आपको दिखा दूं, इनका जो मल्टीपल जोन सेकंड है वहाँ पर ओपन कैटेगरी की छः वैकेंसी dc में दी है इन्होंने, ठीक है। मैं अगर आप मेरे से पूछो सबसे बढ़िया पोस्ट इन सभी में कौन सी होती हैं, सबसे बढ़िया पोस्ट dsp dc होती हैं। बाकी सारे पोस्ट मैं उनको मतलब अगर आप मेरे से प्रेफरेंस मांगो तो dsp और dc पोस्ट इसमें बढ़िया है, इससे अच्छी बाकी सारी पोस्ट उतनी अच्छी है नहीं। हाँ, अभी अभी किसी को जॉब ही करनी है तो अगर वो कोई कैंडिडेट कभी जॉब ही करेगा लाइफ में तो जॉब भी वो ऐसी करे कि जो अच्छे लेवल की हो, अदरवाइज़ वो फिर जॉब ही ना करे। मेरा मानना ये रहेगा। आप लोग इस तरीके से देख लो, ये सारी वैकेंसी आपकी बताई गई है, जोन वाइज है कि किस जोन में कितनी वैकेंसी है, आप यहाँ से देख लोगे पूरा टेबल। अब मैं आपको दिखाता हूँ भाई एग्जाम का पैटर्न और Syllabus दिखा रहा हूँ। तो पहला आपका प्रीलिम्स जो टेस्ट होना है जिसमें आपका जीएस और मेंटल एबिलिटी होगा, 150 क्वेश्चन का हो जाएगा, दो घंटे 30 मिनट में कंप्लीट होगा, 150 नंबर का पेपर होगा, हर क्वेश्चन एक एक नंबर का होगा, ठीक है। रिटन एग्जाम जो मेंस होगा वो थ्री आवर का होगा, जिसमें आपका जनरल इंग्लिश का एक टेस्ट होगा जो कि पास करना जरूरी होगा, जो कि 150 मार्क्स में हो जाएगा। उसके बाद आपका जो है पेपर वन होगा जिसमें जनरल ऐसे होगा जो कि थ्री आवर में 150 मार्क्स के पेपर में हो जाएगा, जिसमें आपसे सोशल प्रॉब्लम से जुड़े हुए ऐसे ऐसे पूछेंगे, इश्यूज पूछेंगे जो आपका इकोनॉमिक ग्रोथ और जस्टिस के ऊपर चल रहे हैं, डायनामिक ऑफ इंडियन पॉलिटिक्स के ऊपर भी आप लोगों से यहाँ पर ऐसे लिखवाएंगे। हिस्ट्री, कल्चर और आप देखोगे और ज्योग्राफी के तीन घंटे का पेपर। आपको बता दूं दोस्तों मेंस में काफ़ी सारे पेपर होते हैं, प्रीलिम्स में तो सिर्फ ही एक या दो हो जाता है, यहाँ पर तो सिर्फ एक ही पेपर है आप लोगों का प्रीलिम्स में। तेलंगाना स्टेट में सिर्फ एक ही है प्रीलिम्स। और मेंस के लिए वो लोग कितने पेपर करा रहे हैं, मेंस के लिए करा रहे हैं छः पेपर करा रहे हैं वो, और एक आपका क्वालिफाइंग टेस्ट अलग करा रहे हैं। तो इस तरीके से होगा। अब लोग कहेंगे Syllabus बताओ, तो प्रीलिम्स का Syllabus साफ साफ है दोस्तों, करंट अफेयर पूछेंगे, पूरे india और बाहर के देशों का जो है करंट अफेयर्स क्या चल रहा है, इंटरनेशनल रिलेशन और इवेंट पूछ लेंगे, जीएस पूछ लेंगे, india की अचीवमेंट्स पूछ लेंगे, साइंस और टेक्नोलॉजी में क्या कर रहा है india वो सब पूछेंगे। दूसरा इकोनॉमिक और सोशल डेवलपमेंट india की पूछ लेंगे, world ज्योग्राफी पूछ लेंगे, india की भाई क्या भूगोल रहा है india का, ठीक है, और ज्योग्राफी तेलंगाना राज्य की क्या रही है, हिस्ट्री कैसी रही है वहाँ पर, और कॉन्स्टिट्यूशन पूछेंगे, पॉलिटी पूछेंगे, ये सब चीज़ें पूछनी है उनको। ये प्रीलिम्स का है, ठीक है। मेंस आपको बता दूं, मेंस का जो जनरल इंग्लिश है वो सिर्फ टेंथ लेवल का देंगे, जिसमें आपका स्पोर्टिंग एरर्स दे देंगे, फिल इन द ब्लैंक्स देंगे, jumble sentences, comprehension, precis writing और ये सारी चीज़ें उनको देनी है। अभी जनरल ऐसे में आपको इतना याद रखना है, ये इंग्लिश वालों का हो गया, ऐसे वालों का बताता हूँ, ऐसे वालों का होगा यहाँ पर इस तरीके से सारे टॉपिक होंगे। इन सब टॉपिक पे अपने ऐसे रेडी कर लेना भाई, आपको मेंस का हर पेपर निकालना ज़रूरी होता है अच्छे नंबर से। आपको इतना बता दूं, मेंस का जो पहला एक पेपर होता है इंग्लिश का, वो पास करना ज़रूरी है, बाकी पेपर्स को मिलाकर अच्छे नंबर जिसके आते हैं वो सिलेक्शन लेता है। प्रीलिम्स तो सिर्फ पास करवाने के लिए लिया जाता है। तो ये सब आपका लिखा है। जो थर्ड पेपर थ्री होगा वो इंडियन सोसाइटी और कॉन्स्टिट्यूशन और गवर्नेंस के ऊपर होगा। पेपर फोर इकोनॉमी और डेवलपमेंट पे होगा। साइंस और टेक्नोलॉजी का पेपर पाँच होगा। डी देखिए इसमें डी जो है डी आई भी आएगा, डेटा इंटरप्रिटेशन भी इसमें आएगा, पेपर पाँच में आएगा इसके अंदर। तो आप ये सारा टॉपिक देख सकते हो, डिटेल्ड टॉपिक है आप लोगों का, ठीक है। तो पेपर काफ़ी अच्छा रहेगा, Syllabus आपने देख लिया। अब मैं आपको बताता हूँ भाई कौन से ऐसे लोग हैं जो तेलंगाना स्टेट के एससी और एसटी में आते हैं, ठीक है। मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। अभी एससी एसटी बनाया कैसे गया है तो आपको बता दूँ, यहाँ पर ना गवर्नमेंट का एक डिपार्टमेंट है, उनका एक नोटिस है जिसके अंदर आप देखो कि 2015 के 8 अगस्त को बना दिया नोटिस एक, जिसके अंदर इन्होंने एससी डेवलपमेंट्स के अंदर एससी बता दी कि स्टेट में एससी कितने हैं, एसटी कितने हैं और वो कैसे बनाए गए वो इन्होंने यहाँ बताया। आप देखिए मैं आपको बताता हूँ, आंध्रा जो आपका तेलंगाना स्टेट है वहाँ पर जो अनुसूचित जाति हैं वो कैसे पता लगाए, आदि आंध्रा, आदि द्राविदा और अनामुक और अरेमाला और इसके अलावा अरुण धतीय और अरवा माला और बारीकी और बबू बबूरी और बेदा बिंदला और बयागारा और चाचत्ती और इसके अलावा चलावती चलावदी और चमार मोची और मूची और चमार रविदास और चमार रोहिदास और इसके अलावा इसमें लिखा है दनदासी, धौर और दोम और धोम बारा और पाएदी और पानो। ये सब लोग वो हैं जो स्टेट तेलंगाना में एससी के अंदर आते हैं, मतलब ये लोग अनुसूचित जातियों में आते हैं सारे लोग जितने आप लोगों को दिख रहे हैं, होलिया और ये सब लोग। ये लिस्ट कैसे बनती है दोस्तों, वैसे वो पता करते हैं डेटा जाके स्टेट में देखते हैं भाई कौन लोग किस किस कम्युनिटी में आ रहे हैं, कैसे कैसे वर्ग में आ रहे हैं, उनको वहाँ से पता लगता है, फिर उनको उस लिस्ट के उस, इस हिसाब से बनाया जाता है, ठीक है। हाँ, तो ये इस तरीके से एससी लिस्ट है तेलंगाना वालों की, ये एसटी वालों की है, ट्राइब वालों की लिस्ट आप देख सकते हो पूरी है। अगर आप लोग इस लिस्ट में आपका इसमें से आप इनमें से किसी में भी आते हो, अगर आप इनमें नहीं आ रहे हो ना और आप अगर तेलंगाना स्टेट में हो अभी के समय और इसमें नहीं आते हो तो आप सिंपल सा मान लो कि आप एस सी एस टी नहीं हो तेलंगाना स्टेट के। जो भी लिस्ट में नाम में आ रहा है वो सब तो उसके अंदर ही माना जाएगा, बाकी जो नहीं है उसको इसमें अपने आप को नहीं मानना है। सेम स्टेट लिस्ट है यहाँ पर बीसी वालों की, बैकवर्ड क्लास में कौन कौन लोग आते हैं तो उसकी लिस्ट भी इन्होंने पूरी निकाल दी है। वोकेशनल ग्रुप, अब मैं आता हूँ groupb में।
एक बार यहाँ पर आपको एक पॉइंट दिखाना था आप लोगों को, देखिए यहाँ पर इन्होंने लिखा है स्टेट लिस्ट दी है बैकवर्ड क्लास वालों की, लिस्ट ऑफ बैकवर्ड क्लास जितने भी आते हैं ग्रुप ए में। अब ग्रुप ए क्या है दोस्तों, ग्रुप ए जैसे आपको मैंने ऊपर बताया था भाई, स्टेट तेलंगाना में जो बैकवर्ड क्लासेस में लोग आ रहे हैं ना, वो ए से लेकर ई तक में आ रहे हैं। तो अगर आप लोग बैकवर्ड क्लास में हो और अगर आप ए ग्रुप में होगे तो आपका नाम इसमें कहीं ना कहीं मिल जाएगा, ठीक है। अगर इसमें नहीं मिलता है तो बैकवर्ड क्लास बी वालों में आपको मिल जाएगा, इनमें से कहीं ना कहीं पूरे में आप देख सकते हो आपको मिल जाएगा। अगर आप इनमें से कहीं पर भी अपना नाम नहीं ढूंढ पा रहे हो, इसका मतलब ये हो जाता है कि आप कहीं ना कहीं ना ही आप एससी हो, ना एसटी हो, ना ओबीसी हो, मतलब ना ही आप मतलब किसी भी रिजर्वेशन में नहीं हो स्टेट तेलंगाना में, ये आपको यहाँ से पता लग जाएगा, ठीक है। आगे चलता हूँ दोस्तों, ये इन्होंने बताया है कि list of recognise sport discipline of two percent reservation. आपको बता दूँ टोटल vacancy की दो परसेंट vacancy स्पोर्ट पर्सन को दी जा रही है। मान लेता हूँ छः सौ vacancy आई है तो उसका दो परसेंट कितना हो जाएगा, बारह vacancy हो जाएगा ना। तो कहीं ना कहीं आप लोगों की आठ से नौ vacancy टोटल निकाली गई है खेल कूद वालों के लिए। अगर आप लोग स्पोर्ट में गए हो, आप लोग स्पोर्ट में जैसे football, hockey, volleyball, handball, basketball, tennis, इनमें से किसी भी स्पोर्ट में अगर आप लोग allindia में या फिर आप लोग इंटरनेशनल, नेशनल और स्टेट, डिस्ट्रिक्ट लेवल के अगर आप स्पोर्ट में गए हो और एक अच्छे सर्टिफिकेट्स और अवार्ड्स लाए हो तो आपको यहाँ पर फ़ायदा मिल जाएगा, आपको vacancy मिल जाएगी, ठीक है। लेकिन उसको थोड़ा ध्यान रखना है आप लोगों को। लिस्ट ऑफ बैंक बता दूं, आप लोग पेमेंट कैश कहाँ कहाँ से कर सकते हो, तो आप लोग आंध्रा प्रगति ग्रामीणा बैंक से, A U small finance bank से, बंधन बैंक है यहाँ पर, बैंक ऑफ बड़ौदा है, बैंक ऑफ india है, बैंक ऑफ महाराष्ट्र है, बहुत सारे बैंक भाई, बहुत सारे बैंकों की लिस्ट है। इनमें से किसी से ही पेमेंट कर दो। आपका इसमें से किसी बैंक अकाउंट में अकाउंट नहीं भी हो तो अकाउंट बना लेना, वहाँ से फिर पेमेंट कर देना। इनमें से किसी बैंक के द्वारा आप लोग पेमेंट कर सकते हो ऑनलाइन में, नहीं तो आप लोग पेटीएम और जो भी आप लोगों का अलग क्यूआर कोड स्कैनिंग होता है, नेट बैंकिंग जैसे ऑप्शन भी आपको मिलते हैं, तो वहाँ से आप लोग कर सकते हो। आपके लिए इंस्ट्रक्शन लिखे हुए हैं इसके अंदर, इंस्ट्रक्शन आप लोग यहाँ से देख लोगे कि कैसे फॉर्म apply करेगा कैंडिडेट। टोटल फॉर्म से जो फॉर्म की Fees जो होगी वो दो सौ रुपये प्रोसेसिंग, एक सौ बीस रुपये उससे लिए जाएंगे फॉर्म की एग्ज़ाम की Fees. तो टोटल उसको तीन सौ बीस रुपये हर कैंडिडेट को भरने हैं, हर कैंडिडेट को इतने फॉर्म के देने हैं, ठीक है। फॉर्म में उसको डॉक्यूमेंट कौन कौन से, देखिए ये सारे डॉक्यूमेंट वो हैं जो उसको दिखाने पड़ेंगे जब उसका डॉक्यूमेंट वेरीफाई होगा। मेंस एग्जाम के बाद इसमें जो है आपका या तो इंटरव्यू होगा या फिर डॉक्यूमेंट वेरीफाई होगा, ये सारी चीज़ें होंगी। तो वहाँ पर आप ये सारी चीज़ें दिखा देना। जनरल इंस्ट्रक्शन आप लोगों के लिए लिखे हैं, इसको आप रीड कर लेना एक बार। ओ एम आर शीट को कैसे भरना है उससे जुड़ी हुई बातें बताई। अभी देखिए मेनली ओ एम आर शीट पे बताया इन्होंने। फिर ये कहते हैं कि जो आपका प्रीलिम्स एग्जाम मान के चलो कंप्यूटर पर हो जाता है, ओ एम आर पर नहीं होता, तो आपको कौन कौन सी चीज़ें फॉलो करनी है वो आप देख लो। मतलब अभी ये जो recruitment बॉडी है, स्टेट लेवल का कमीशन है, इसी ने अभी तक डिसाइड नहीं किया कि इसको कंप्यूटर पे एग्जाम लेना है या ओ एम आर पे लेना है।
ये डिसाइड करेगी जैसे जैसे लोगों के फॉर्म आएंगे। फॉर्म लोगों के ज़्यादा चले जाएंगे तो ये फिर उसके हो सकता है ज़्यादा फॉर्म आ जाए तो कह दिया जाए कि भाई ओ एम आर पर ले लेंगे, क्योंकि ज़्यादा फॉर्म लोगों के चले जाएंगे तो कंप्यूटर पर ना हो, कम फॉर्म जाते हैं तो कंप्यूटर पर हो जाता है। ये मैंने ज़्यादातर देखा है। बाकी आप लोग देखिए नंबर ऑफ़ कैंडिडेट्स पर डिपेंड करेगा कि एग्ज़ाम का जो मोड है वो कैसा होने वाला है। मेंस एग्ज़ाम से जुड़े हुए कुछ इंस्ट्रक्शन है दोस्तों। अगर आप मेंस पास नहीं करोगे तो कहीं ना कहीं आप इस recruitment में नहीं ले पाओगे, क्योंकि मेंस एग्ज़ाम इसमें बहुत ज़रूरी होता है। अगर आपका एग्ज़ाम एक से ज़्यादा शिफ्ट में हुआ तो आपका ये फॉर्मूला लगेगा एम, एम का जो है यहाँ पर वेक्टर आई ए आई जे, और उसके बाद इस तरीके से पूरा जो है इन्होंने फॉर्मूला बता दिया है, जिसको यूज़ करके ये लोग आपका रिजल्ट बना देंगे, जो भी आपका फाइनल रिजल्ट बनाएंगे। अगर आपका एक से ज़्यादा शिफ्ट में हुआ, प्रीलिम्स का रिजल्ट हो चाहे वो मेंस का हो, मेंस का तो एक से ज़्यादा शिफ्ट में लगेगा ही, क्योंकि हर एक पेपर अलग-अलग शिफ्ट में होगा। लेकिन प्रीलिम्स की बता दूं, मतलब जिन भी एग्जाम में एक से ज़्यादा शिफ्ट लगेंगी उनका रिजल्ट नॉर्मलाइज्ड होके आएगा, ठीक है। हाँ, नॉर्मलाइज्ड मार्क्स वो होते हैं जो पाँच डेसिमल तक जाते हैं, मतलब कि नॉर्मलाइज्ड मार्क्स ऐसे नहीं होते कि भाई सौ में से इसके तीस आ गए, सौ में से चालीस आ गए, सौ में से पैंतीस आ गए, सौ में से बयालीस आ गए, नहीं। अगर उसके सौ में से बयालीस आएंगे तो नॉर्मलाइज्ड मार्क्स उसका हो सकता है चालीस point zero two three one six इस तरीके से आ जाए, उसका हो सकता है बयालीस पॉइंट तीन चार एट इस तरीके से आ जाए, ठीक है। तो भाई नॉर्मलाइज मार्क्स बिल्कुल पॉइंट पॉइंट में जाता है, और वो मार्क्स शिफ्ट की हार्डनेस, क्वेश्चन पेपर का लेवल, नंबर ऑफ कैंडिडेट्स, इन सब पे डिपेंड करता है, ठीक है। तो देखो भाई मैंने पूरा notification कवर कर दिया है। Age limit, qualification, salary, benefit होंगे, डेफिनेटली होंगे। Salary के अलावा कुछ फ़ायदे होंगे क्योंकि आप लोग एक स्टेट गवर्नमेंट्स के अंदर जाओगे एक वैकेंसी को लेने, मतलब स्टेट गवर्नमेंट recruitment बॉडी है, इसमें स्टेट लेवल की वैकेंसियाँ हैं, तो आप लोगों को Salary के अलावा तो फ़ायदे हैं ही। Qualification बता दी, Syllabus बता दिया, सारा कुछ क्लियर कर दिया है आप लोगों को। फॉर्म परसों से आ जाएगा और चौदह मार्च को फॉर्म क्लोज होगा। Allindia कैंडिडेट फॉर्म भर सकता है। कोई आपका ऐसा डाउट हो जो भी आप लोगों को लगता है तो आप लोग कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, और इस जानकारी को allindia, पूरे world, पूरे world में शेयर कर देना भाई। और चलिए आपसे मिलता हूँ मैं जल्द ही, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।